हमारे पिछले वीडियो में हमने देखा कि किसी भी पौधे में जड़ें कितनी जरूरी होती हैं। वो पौधों को सहारा देने, पानी और न्यूट्रिएंट्स को सोखने और कभी-कभी खाने को जमा करने जैसे कई महत्वपूर्ण काम करती हैं। अब हम दूसरे हिस्से के बारे में बात करेंगे, वो है stem. Stem पौधे का मुख्य संरचनात्मक ढांचा बनाती है। stem पत्तियों, शाखाओं, कलियों, फूलों और फलों को जोड़ती है। तो क्या इसका मतलब यह है कि stem पौधों का वो हिस्सा है जहां पौधों के ज्यादातर अंग मौजूद होते हैं? जी हां, पौधे के शरीर का यह हिस्सा कई काम करता है। चलिए एक-एक करके इन कामों के बारे में जानते हैं। क्योंकि stem मिट्टी के ऊपर उगती है, ये पौधे को जबरदस्त संरचनात्मक सहारा देती है। सभी पौधों में संरचनात्मक सहारा देना आम है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुछ पौधे ऐसे भी हैं जहां stem का रंग हरा हो सकता है? क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि ऐसे मामलों में stem क्या करती है? जी हां, ये फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया में हिस्सा लेती है। जरा रुकिए, क्या हमने ये कहा कि stem फोटोसिंथेसिस यानी कि पौधों में खाना बनाने की प्रक्रिया करती है? जी हां, बिल्कुल। ये सच है कि पत्तियां फोटोसिंथेसिस के लिए प्राथमिक जगह हैं, लेकिन कभी-कभी कुछ पौधों में हम stem को अविकसित और हरे रंग में पाते हैं। ऐसे मामलों में stem खाना बनाने की प्रक्रिया या फोटोसिंथेसिस कर सकती है, लेकिन ये सिर्फ कुछ पौधों में ही होता है। तो सभी पौधों में stem का काम फोटोसिंथेसिस नहीं है। तो फिर संरचनात्मक ढांचा बनाने के अलावा इसका मुख्य काम क्या होता है? कल्पना कीजिए कि हम अपार्टमेंट का एक समूह बना रहे हैं। अपार्टमेंट को अंदर से जोड़ने वाले तारों और पाइप के बिना संरचनात्मक ढांचा अधूरा होता है। ये ही हम बताना चाहते हैं, stem पौधे को पूरा सहारा देती है। हालांकि एक और महत्वपूर्ण काम जो ये करती है वो है पूरे शरीर में पदार्थों का संचालन। जी हां, जड़ों से पानी पत्तियों तक ले जाया जाता है। उसी तरह पत्तियों में बना हुआ खाना भी सभी हिस्सों तक भेजा जाता है। stem इस जिम्मेदारी को पूरा करती है। ये पदार्थों के परिवहन के माध्यम के रूप में काम करती है। अब हम आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट बताते हैं। सहारा देने और चालन के काम के अलावा कुछ मामलों में stem एक भंडार के रूप में भी काम करती है। जी हां, जड़ों की तरह कुछ पौधों में खाना stem में भी जमा किया जाता है।
क्या आप इन पौधों के कुछ उदाहरण दे सकते हैं? इनमें कुछ हम अपने रोजाना जिंदगी में देखते हैं। इनके उदाहरणों में आलू, प्याज, लहसुन, अदरक, हल्दी इत्यादि शामिल हैं। ये फूले हुए और मोटे दिखाई देते हैं क्योंकि वो अधिक खाने को जमा करते हैं। अब हम stem के बारे में कुछ जरूरी बातें जान चुके हैं, तो अब अगला क्या होगा? अगले भाग में हम पत्तियों के बारे में सीखेंगे, वो जो खाना बनाकर पौधों को जिंदा रहने में मदद करती हैं। अगले वीडियो में हम पौधे के शरीर में इस चमत्कारी हिस्से के अंदर बारीकी से देखेंगे।